Hello everyone, welcome back to online study zone. अक्सर लोग कहते हैं जो पीछे छूट चुका है उसको छोड़ करके आगे बढ़ो, लेकिन मैंने उस चीज़ को फिर से पकड़ा और यहाँ पे कंटिन्यू करने की पूरी कोशिश की है। तो देखिए, मैंने 40 इंपॉर्टेंट टॉपिक की वाली एक सीरीज़ स्टार्ट की थी आज से 2 से 3 महीने पहले, जो कि हम 18 पेज पार्ट तक उसको कंप्लीट कराए थे। 18 टॉपिक आपको कवर कराया जा चुका है। प्लेलिस्ट मैंने बनाया ताकि आप एक बार रिवीजन्स कर सको, एग्जाम्स आपका है। देखिए, फिर से मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो टाइम लगेगा और वैसे भी आपने उस वीडियो को देखा है, रिवीजन्स करना है तो रिवीजन्स हमारे इस वीडियो के जो प्लेलिस्ट बना है उसमें आप जाकर के आप रिवीजन्स कर लीजिएगा, क्योंकि सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके आने वाले bihar si मेंस के एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और साथ ही साथ जिनका मार्च में बिहार एसएससी 10+2 है उनको भी रिकमेंड करूँगा कि आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। ये Day 19 है, उसके आगे के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो मैं कवर कर रहा हूँ, तो उसको आप देखिए। तो देखिए, इस टॉपिक में हम क्या देखेंगे, आज हमारा चट्टान वाला टॉपिक है तो चट्टान हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि हमारे जो भी नोट्स हैं, जो भी स्टडी मटेरियल है वो हमारे एप्लीकेशन पे आपको मिल जाएगी। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, ये एप्लीकेशन का लोगो है, डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद पेड कोर्स में जा कर के आप अपनी पसंद की जो कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं कर लीजिएगा। जितनी भी स्टडी नोट्स हैं हमारी सारी की सारी आपको वहीं पर मिलेगी। और चट्टान से रिलेटेड नोट्स आपको 2 से 3 दिन पहले भी प्रोवाइड कराई गई है। जो लोग पेड कोर्स में जुड़े हैं bihar si मेंस और बिहार एसएससी में, उनको मिला होगा, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला प्रश्न ये कि निम्नलिखित में से किसे प्राथमिक चट्टानों की श्रेणी में रखा जाता है। तो चट्टान बेसिकली 3 प्रकार के हैं, आग्नेय चट्टान, अवसादी चट्टान और कायांतरित चट्टान, जिसमें सबसे प्राथमिक चट्टान के रूप में हम लोग आग्नेय चट्टान को जाना जाता है, क्योंकि पृथ्वी की उत्पत्ति के पश्चात सर्वप्रथम इन्हीं चट्टानों का निर्माण हुआ। इस कारण से इसे प्राथमिक चट्टान या फिर इसे माता शैल के नाम से जानते हैं। माता यानी मदर, ठीक है, मदर शैल के नाम से भी इसको जाना जाता है। अब प्रश्न आपसे ये पूछा जा सकता है कि फ्रेंड्स इसका निर्माण होता कैसे है। तो देखिए, ज्वालामुखी उद्गार के समय भूगर्भ से निकलने वाला जो लावा होता है, मैग्मा होता है, वो धरातल पर आकर के क्या होता है, जम जाता है, जम करके ठंडा होगा, उसके पश्चात इस चट्टान का निर्माण होता है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अब इसकी जो कुछ विशेषताएं होती है वो भी मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि आगे आपका ये काम आने वाला है। नोट्स में तो मैंने सब कुछ लिखा हुआ है, नोट्स अगर आप पढ़ेंगे तो सब कुछ डिटेल्स में मैंने लिखा है कि ये परत रहित होती है, यानी ये परत नहीं होता इसमें, और ये कठोर संघनन तथा जीवाश्म रहित होती है। जीवाश्म रहित यानी इसमें जीवाश्म भी नहीं होता है। प्राथमिक शैल, माता शैल के नाम इसको जानते हैं हम लोग। आर्थिक रूप से ये काफ़ी महत्वपूर्ण चट्टान मानी जाती है, क्योंकि इसमें लोहा, सोना, चांदी, निकेल, जस्ता, बहुत सारे इसमें चीज़ें जो कि हमें खनिज के रूप में देखने को मिलता है। इस वजह से इसको माना जाता है कि आर्थिक रूप से बहुत संपन्न चट्टान है ये, ठीक है, आग्नेय चट्टान। I hope कि ये चीज़ सब क्लियर होगा। और एक प्रश्न मैं आपको और बताता हूँ कि हमारा जो क्रस्ट है, क्रस्ट का लगभग 90% भाग जो है वो हमारा आग्नेय चट्टान से ही बना होता है।
तो यहाँ तक रखते हैं। और अग्नि चट्टान के जुड़ी हुई एक चीज़ और बताता हूँ, जैसे कि इसके उदाहरण के रूप में पूछा सकता है कि कौन-कौन से चट्टान आते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट चट्टान है, जैसे कि हम लोग आ, जानते हैं, मैं यहाँ पे लिख आपको थोड़ा सा दिखा भी देता हूँ, याद रख लीजिएगा। जैसे बेसाल्ट हो जाता है, ग्रेनाइट होता है, ग्रेबो, ड्यूनाइट होता है, और पैगमाटाइट याद रखिएगा, साइनाइट याद रखिएगा। ये सभी के सभी जो चट्टान है वो अग्नि चट्टान के उदाहरण माने जाते हैं। ठीक है, चलिए सेकेंड क्वेश्चन, निर्माण की दृष्टि से निम्न में से कौन सी चट्टान सर्वाधिक प्राचीन है? तो अभी हमने आपको बताया कि पृथ्वी के उत्पत्ति के पश्चात जो सर्वप्रथम चट्टान का निर्माण हुआ वो कौन सा चट्टान था? वो अग्नि है, तो यानी वो सबसे प्राचीन है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा। थर्ड क्वेश्चन पर नजर डालिए, क्या कह रहा है कि अवसादी चट्टान के निर्माण में शामिल प्रक्रियाओं को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करिए। तो अवसादी चट्टान जो होता है वो एक प्रकार से हम कहेंगे कि ये अग्नि चट्टान से ही बनता है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, अग्नि चट्टान से ही बनता है। और ये परतदार चट्टानें होती हैं, यानी परत बाई परत चट्टान ही होती हैं, इसको ध्यान रखिएगा। तो इसके निर्माण की जो प्रक्रिया होती है, कालक्रम होता है, वो अपक्षय होता है। सबसे पहले जो पहले से मौजूद चट्टान है उसका टूटता है। अपक्षय क्या होता है? चट्टानों का टूटना। ठीक है, अपक्षय होता है। फिर उसके बाद परिवहन होता है, निक्षेपण होगा, संघनन होगा, और उसके बाद आ, सिम, आ, सीमेंटेशन होता है, सीमेंटेशन। जिस और इस अवसादी चट्टान को क्या कहते हैं हम लोग? सेडिमेंट्री Rock के नाम से जानते हैं ना। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा। यहाँ पे इसकी प्रक्रिया मैंने लगा रखा है, जैसे कि अवसादी चट्टान निम्न के उत्पाद है, पहले से मौजूद चट्टानों का अपक्षय होगा, अपक्षय उत्पादों का परिवहन होता है, सामग्री का निक्षेपण, उसके बाद संघनन और एक चट्टान बनने के लिए तलछट का जमना होता है। तो ये इसकी प्रक्रिया है। अगला प्रश्न, बालू पत्थर निम्न में से किसका एक उदाहरण है? बालू पत्थर या फिर बलुआ पत्थर कहते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, बलुआ जो पत्थर होता है वो एक प्रकार का अवसादी चट्टान होता है। ठीक है, बलुआ पत्थर अवसादी चट्टान होता है, यहाँ पे ऑप्शन भी होगा। और बलुआ पत्थर अगर आपसे पूछे कि बलुआ पत्थर का कायांतरित रूप क्या होता है, कायांतरित रूप क्वार्ट्जाइट होता है, क्वार्ट्जाइट। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अवसादी चट्टान के अंतर्गत और भी बहुत सारे चट्टान हैं, जैसे कि बलुआ पत्थर हो गया, डोलोमाइट, चूना पत्थर, लिग्नाइट कोयला, ये ध्यान रखिएगा। जैसे बिटुमिनस कोयला तो हमारा आता है अग्नि चट्टान के अंतर्गत, लिग्नाइट कोयला आता है हमारा अवसादी चट्टान के अंतर्गत, लेकिन एंथ्रासाइट जो कोयला होता है, लिग्नाइट अवसादी का परिवर्तित जो रूप है, कायांतरित रूप है, वो एंथ्रासाइट कोयला है। तो ये सब कुछ आपको अच्छे से याद रखना है, क्योंकि एग्जाम्स में कुछ भी पूछा जा सकता है। और ये सब कुछ मैंने आपको एक नोट्स में बेहतरीन तरीके से लिख करके दे दिया है, आप उसको पढ़ लीजिएगा, प्रिंट आउट करा लीजिएगा। देखिए नेक्स्ट क्या है कि मोह स्केल से निम्नलिखित में से किसका मापन किया जाता है।
मोह स्केल से हम लोग किसका मापन करते हैं? तो सही आंसर होगा चट्टानों की कठोरता की माप की जाती है। चट्टानों की कठोरता की माप की जाती है। इस पे एक से लेकर के दस तक का नंबर एक्चुअली ये मोह स्केल में दिया गया है और जिसकी कठोरता ज़्यादा होगी उसका नंबर ज़्यादा होगा, ठीक है। जैसे हीरे की बात करें तो सबसे ज़्यादा है तो वो आपका दस हो जाता है ऐसे, ठीक है। तो ये कठोरता मापने का मोह स्केल है। आग्नेय चट्टान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ध्यान दीजिए, असत्य है। तो आराम से पढ़ेंगे। पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि आग्नेय चट्टानों में परतों का पूर्णतः अभाव पाया जाता है। तो बिल्कुल सही है कि इसमें परत कुछ होता नहीं है, तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है। इनमें रवे यानी क्रिस्टल पाए जाते हैं। आग्नेय चट्टान क्रिस्टल के रूप में पाया जाता है। इन चट्टानों में जीवाश्म शेष का अभाव होता है, यानी आग्नेय चट्टान में जीवाश्म भी नहीं होता है, जीवाश्म रहित होता है। तीनों के तीनों पॉइंट सही है तो डी को टिक करेंगे। उपरोक्त में से कोई भी ऐसा नहीं है जो कि गलत हो, डी करेक्ट हो। अगला प्रश्न है कि भूगर्भ में विशाल आकार की गुंबदाकार आग्नेय चट्टानों को निम्न में से किस नाम से जानते हैं? भूगर्भ में विशाल आकार की गुंबदाकार आग्नेय चट्टानों को किस नाम से जाना जाता है? तो ऐसे भी चट्टान रहते हैं जो कि पृथ्वी के धरातल में भूगर्भ में रहते हैं, तो इस टाइप के गुंबदाकार चट्टान को हम लोग बैथोलिथ कहते हैं और ये आग्नेय चट्टान के अंतर्गत ही आता है। नेक्स्ट है कि जानवरों, वनस्पतियों एवं सूक्ष्म जीवों के अवशेष किस प्रकार के चट्टानों में पाए जाते हैं? जानवरों, वनस्पतियों एवं सूक्ष्म जीवों के अवशेष किस प्रकार के चट्टान में हमें देखने को मिलता है? तो जीवाश्म कहाँ मिलता है? जीवाश्म हमें अवसादी चट्टान के अंतर्गत, ठीक है, अवसादी चट्टान के अंतर्गत ऑप्शन बी। अवसादी चट्टान को द्वितीय चट्टान के नाम से भी जानते हैं। प्राथमिक तो अग्नेय हुआ, द्वितीय हमारा ये होता है और परतदार चट्टान के रूप में भी इसको हम जानते हैं। धरातल के सर्वाधिक भाग पर निम्नलिखित में से किस चट्टान का विस्तार है? धरातल पर सर्वाधिक भाग में किस चट्टान का विस्तार पाया जाता है? तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन बी, अवसादी चट्टान, ठीक है, अवसादी चट्टान ऑप्शन बी। नेक्स्ट आता है कि निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान जैविक चट्टानों के अंतर्गत आता है? कौन सी चट्टान जैविक चट्टानों के अंतर्गत आता है? तो राइट आंसर क्या होगा? जैविक कोयला। कोयला जैविक चट्टान, क्योंकि जीवाश्म वाला जो चीज़ होता है वो आपको पता है अवसादी के अंतर्गत, तो कोयला यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट, कोयला किस चट्टान में पाया जाता है? तो अभी आपको बताया कि कोयला जो है वो आपका अवसादी चट्टान के अंतर्गत आता है, लेकिन ऑप्शन में तो हमें अवसादी नहीं दिख रहा है, तो अवसादी को एक और नाम से भी जाना जाता है ना, जिसको हम लोग परतदार चट्टान कहते हैं, तो परतदार यहाँ पे करेक्ट होगा ऑप्शन बी। पृथ्वी के आंतरिक भाग में किस चट्टान का निर्माण अधिक ऊष्मा और दबाव से होता है? अधिक ऊष्मा और दबाव से हुआ है।
तो इसका जो निर्माण होता है यानी जो कायांतरित चट्टान है, इसका निर्माण अग्नेय और अवसादी चट्टानों में ताप और दाब के प्रभाव के कारण होने के परिवर्तन से होता है। यानी ये हमारा कायांतरित चट्टान है, तो अत्यधिक ऊष्मा और दबाव के कारण होता है, तो कायांतरित चट्टान ऑप्शन सी। बलुआ पत्थर परिवर्तित होता है। बलुआ पत्थर तो वैसे ही आपका अवसादी चट्टान है और इसका परिवर्तित जो रूप है वो क्वार्ट्जाइट है, आपको स्टार्टिंग में ही मैंने बताया, तो सी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आता है कि चूना पत्थर का कायांतरित रूप क्या है। चूना पत्थर का कायांतरित रूप क्या होता है? संगमरमर, ठीक है, संगमरमर सही होगा। बेसाल्ट के रूपांतरण के फलस्वरूप किस चट्टान का निर्माण होता है? बेसाल्ट के रूपांतरण से किस प्रकार के चट्टान का निर्माण होता है? बेसाल्ट जो होता है वो अग्नेय चट्टान है और इसमें लोहे की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। काली मिट्टी का निर्माण, इस काली मिट्टी के निर्माण में ये काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान देता है। और बेसाल्ट के जो रूपांतरण से बनता है वो हम यहाँ पे कहेंगे amphibolite. Amphibolite option C correct answer होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वार्ट्जाइट निम्नलिखित में से किसका कायांतरण है? क्वार्ट्जाइट ऊपर में बताया जा चुका है, तो इसका सही आंसर आप नीचे कमेंट करके बताइए कि 16 का आंसर क्या होना चाहिए। 16 का आंसर क्या होगा कमेंट करिए। गोंडवाना चट्टान निम्न प्रणाली किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? गोंडवाना चट्टान प्रणाली किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है बताइए। तो इसका सही आंसर हमारा क्या बनेगा? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कोयला के लिए फेमस है, ठीक है, कोयला के लिए फेमस है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक रूपांतरित चट्टान नहीं है? कौन सी एक रूपांतरित चट्टान नहीं है? तो देखिए रूपांतरित चट्टान नहीं है वो हमारा सही आंसर बन जाएगा। रूपांतरित यहाँ पे नहीं है, जैसे कि हमारा बलुआ पत्थर, बलुआ पत्थर तो आपका अवसादी है, लेकिन सभी के सभी क्या है, रूपांतरित या फिर कायांतरित चट्टान है। नेक्स्ट आता है कि ताप और अत्यधिक दाब के कारण मूल संरचना में परिवर्तन के कारण गठित जो शैल है, जो चट्टान है, वो कौन सा है, क्या कहलाता है? बताया गया ना कि ताप और अत्यधिक दाब के कारण क्या होता है, वो हमारा कायांतरित शैल है, कायांतरित शैल। क्वेश्चंस वही रहते हैं, बस घुमा फिरा करके लैंग्वेज चेंज किया जाता है और पूछा जाता है। तो अगर आप कॉन्सेप्ट को समझेंगे, एक चीज़ थ्योरी को समझ लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी एक रूपांतरित शैल नहीं है, यानी कायांतरित शैल नहीं है, बताइए। तो चूना पत्थर नहीं है क्योंकि ये तो एक प्रकार का अवसादी चट्टान है, तो यहाँ पे सही आंसर हो गया ऑप्शन ए, ए को टिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ट्वेंटी क्वेश्चंस मैंने आपको कराया और सब कुछ चट्टान से रिलेटेड सब कुछ मैंने आपको बता दिया।
अब इससे ज़्यादा आपको चट्टान से रिलेटेड कुछ ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। नोट्स आप पढ़ लीजिएगा, उसमें सब कुछ दिया गया है। रिविजन्स के पर्पज़ से मैंने वीडियो भी बता दिया, क्वेश्चंस आपको करा दिए, क्लियर हो गया चट्टान। अब आपके लिए एक छोटा सा प्यारा सा प्रश्न ये है कि बैथोलिथ किसका एक प्रकार है, आप नीचे कमेंट करके बताइए। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि इससे पहले कि 18 वीडियोस आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। प्लेलिस्ट मैंने बनाया, प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियो एक से लेकर के 18 तक की वीडियोस मिल जाएंगी। और ये हमारा 19वां वीडियो वहाँ पे मैंने अप डाल दिया, बना दिया। तो आप जाइए बिल्कुल फ्री में प्लेलिस्ट आप चेक कर लीजिए, यहाँ पे यूट्यूब पे सब कुछ आपको मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और एक रिक्वेस्ट आपसे रहेगी कि आपके माइंड में अगर कोई डाउट है किसी टॉपिक को लेकर के, आप उन टॉपिक को कमेंट कर दीजिए, हम उस वीडियो को प्रोवाइड कराएंगे। ठीक है, लेकिन पहले आप 1 से 18 तक की वीडियोस में देख लीजिएगा कि वो टॉपिक अब ऑलरेडी कराया तो नहीं कराया। अगर कराया गया होगा तो फिर कमेंट्स करने की कोई मतलब नहीं बनता, आप इस वीडियो में देख लीजिएगा। ठीक है, और जैसा कि मैंने आपको बताया पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो आप जा करके ज्वाइन कर लीजिए। बहुत ही कम कीमत पर हमारी स्टडी मटेरियल आपको वहाँ पे मिल जाएगी, जो कि बहुत ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, आपके एग्जाम्स में हेल्प करेगा। तो देर बिल्कुल नहीं करना, जा करके ज्वाइन कर लीजिए। तो इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.